हेलो दोस्तों दोस्तों कैसे हैं आप लोग दोस्तों आप जानते होंगे कि अक्सर आपने करी लोग को देखा होगा कि उनके हड्डियों में से कट कट के आवाज बहुत जादा आती है दोस्तों यह आवाज बहुत जादा इरिटेटिंग तो होती है साथ दोस्तों यह चलते फिरते आपके जोडों में जॉइंट में कट कट के आवाज आती जाती है अगर ऐसा है बहुत बार होता है तो दोस्तों इसे आप बिल्कुल भी नजर अंदाज बिल्कुल ना करें यह हड्यों से जोगी गंभीर समस्या हो सकती है और यह एक संकेत हो सकता है जो आपको एकदम ध्यान में समझ लेना चाहिए जी दोस्तों हड्यों से इस तरह की बार बार आवाज आना अगर आप इसको नजर अंदास करेंगे अगर आप सही टाइम पर डॉक्टर की कंसल्टेशन नहीं लेंगे तो यह आप के लिए बहुत से समस्या और दे सकता है और अगर आप रहत पा सकते हैं जी दोस्तों कट-कट की आवाज आना यह बहुत हद तक तीन चीज़ अगर आप करेंगे ना तो यह आपको इन सबसे रहत मिल जाएगी जी आपको इन हग्डियों के आवास से रहत मिल जाएगी इसके पहले चीजमा को बता रहा हूँ आप ध्यान से दोस्तो मैथी दाना जी दोस्तो मैथी दाने का अगर आप सेवन करेंगे तो इससे आपकी हग्डिया मजबूत होंगी बहुत फाइदे मन होगा आपके हग्डियों के लिए और ये जो कट-कट के आवाज है ये धीदर जाएगी अब आप सुछेंगे कैसे करना है मैथी दाने अगर आप इसको इस्तमाल करेंगे तो आपकी जो हडियों मेंसे आवाज आने की शिकायत है ये देरे बंद हो जाएगी और आपको बहुत रहात मिलेगी अगली बात दोस्तो इसके लिए आपको पीना है दूद जी दोस्तो हडियों मेंसे कट-कट की आवाज आने का मतलब ये होता है कि इसमें आपकी हडियों के बीच में लुब्रीकेशन की कमी है यानि कि तरल पदार्थ होता है जिसके मेंसे आपकी हडियों अच्छे से मूव करती है उसकी कमी हो जाती है अकसर दोस्तों जब उमर बढ़ती है तब ये समस्य जादा होती है इसलिए आपको अप कि ये जो हड्डियों के कट कट के आवाज है इसमें आपको आराम मिलेगा दोस्तो गुग और चने एक साथ खाना जी दोस्तो भुने वे चने का साथ अगर आप गुग का सेवन करते हैं तो इससे आपके शरी को बहुत फाइदा मिलता है भुने हुए चने में कार्बोहाइडरेट्स, प्रोटीन, कैलशियम, आयरेन और वाइटेमिन भरपूर मातरा में पाए जाते हैं जो कि आपकी सेहत के लिए बहुत फाइदे मंद होता है दोस्तो दिन में एक बार गुग और भुने हुए चने जरूर खाएं इससे हड्डियों की कमजोरी दूर हो जाएगी और कट कट की जो आवाज है ना वो भी आनफ बंद हो जाएगा दोस्तो ये तीनों ही चीत जो मैं आपको बताई हैं ये बहुत ज़्यादा फाइदे मंद है और अगर आपको अपनी हड्डिया मजबूत करनी है अगर आप चाहते हैं कि आपको आने वाले टाइम में जो हड्डियों की समस्या कोई ना मिले तो दोस्तो ऐसे में आप चोटी चोटी बाते ध्यान देंगे तो आपको बहुत आराम मिलेगा दोस्तों उम्मेद करता होगे अगर आपको कोई भी समस्या होती है हड्यों की बताया कट्टकन की आवाज तो दोस्तों आप करेंगे और वीडियो आपको अच्छी लगी हो गया अपके फायदा मिलती है दोस्तो आप सभी ने अपने समय देश के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आप स्वास्त रहें मस्तर पर ख्याल रखें थैंक्यू दोस्तो